तो क्लास शुरू करते हैं 11th का फिजिक्स का, और लास्ट क्लास में जहाँ तक पढ़ा था उससे आगे मैं अपनी बातचीत को कंटिन्यू करना चाहूँगा। लास्ट क्लास में हमने फिजिक्स को डिफाइन किया कि भाई फिजिक्स है क्या। तो फिजिक्स की डेफिनेशन क्या थी कि फिजिक्स साइंस की वो ब्रांच है जिसमें हम जो फिजिकल वर्ल्ड है उसके लॉज का स्टडी करते हैं। फिजिकल वर्ल्ड में बहुत सारी घटनाएँ आपके आसपास हो रही है और उन घटनाओं को हम परसीव करके, उनको ऑब्जर्व करके जब हम उनकी स्टडी करते हैं तो साइंस की उस ब्रांच को हम फिजिक्स कहते हैं। फिजिक्स के दो कंपोनेंट्स रहते हैं, एक पार्ट रहता है फिजिक्स का थ्योरेटिकल साइड और दूसरा पार्ट रहता है फिजिक्स का न्यूमेरिकल साइड। न्यूमेरिकल्स आपने थो-, थोड़े बहुत अभी तक 10वीं क्लास तक किए होंगे, जिसमें आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे गए, वैल्यूज़ दी गई होगी, फॉर्मूले बताओगे, तो आपने कुछ ऐसे ही चीज़ें अप्लाई करके फाइनल आंसर्स निकाले होंगे। तो ये न्यूमेरिकल्स होते हैं। इन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए हमें मैथ्स की ज़रूरत पड़ती है। अब मैथ्स तो हमने 10वीं तक पढ़ा है काफ़ी, लेकिन इसके अलावा भी कुछ एक्स्ट्रा मैथ्स की बातें हमें रिक्वायर्ड होती है फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए। तो हमने हमारी लेक्चर सीरीज़ में जो स्टार्टिंग के लेक्चर है फिजिक्स के 11th क्लास के, उसमें हमने कुछ बेसिक जो मैथ्स है जो हमारी फिजिक्स में काम आएगी उसके बारे में पढ़ना शुरू किया था। तो बेसिक मैथ्स में लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया कुछ एल्जेब्रा के फॉर्मूले और एक एल्जेब्रा का बहुत ही इंपॉर्टेंट और basic concept quadratic equation. Quadratic equation a x square plus b x plus c is equal to zero होता है। इस इक्वेशन के एक्स की दो वैल्यूज के लिए इक्वेशन सेटिस्फाई करती है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एक्स के ऐसे दो वैल्यूज होंगे जो इस इक्वेशन को, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं। इक्वेशन क्या थी, a x square plus b x plus c. अब ये दो रूट कैसे निकाले जाएं, इसके लिए एक फॉर्मूला था श्रीधराचार्य नाम के इंडियन साइंटिस्ट, इंडियन सेंट, उन्होंने दिया x is equal to minus में b प्लस माइनस रूट में b square minus four a c upon में टू ए। इस फॉर्मूले की सहायता से हम उन x के दो रूट्स को निकाल सकते हैं। फिर मैंने बताया कि एक और मेथड होता है ऐसे ही क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का, जिसमें हम जो x का कोफिशिएंट होता है, जैसे यहाँ पे x square plus b x plus c में b यहाँ पे x का कोफिशिएंट है, तो x के उस कोफिशिएंट को हम इस तरह से एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन के टर्म्स में लिखेंगे कि उनका मल्टीप्लिकेशन हमारे कांस्टेंट के बराबर आता हो। फिर फैक्टराइजेशन करेंगे और फिर हम सीधा डायरेक्ट रूट निकाल सकते हैं। लेकिन ये मेथड हमेशा यूजफुल नहीं है, हमेशा काम नहीं करता।
क्योंकि इस मेथड की अपनी कुछ लिमिटेशंस होती है। लेकिन श्रीधराचार्य जो इक्वेशंस है उस इक्वेशन का यूज़ करके हम किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो दो रूट होते हैं वो कभी भी निकाल सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। आज अपन थोड़ा और जो मैथ्स है उसके बारे में सीखेंगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जानने के बाद में थोड़ा और फर्दर हम जाते हैं, कुछ और कुछ प्रिंसिपल सीखेंगे मैथ्स के जो हमें फिजिक्स में काम आएंगे। और आज हम कुछ Trignometry के जो बेसिक फंडे हैं जो हम फिजिक्स में आगे काम में लेने वाले हैं उनको अपन सीखेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज बेसिक Trignometry से लेके एडवांस Trignometry के कुछ बेसिक फंडे। तो शुरू करते हैं, क्या है Trignometry और कितनी फिजिक्स में अपन को यूज आएगी Trignometry की। तो सबसे पहले Trignometry, Trignometry, तो Trignometry क्या है? Trignometry जो वर्ड है वो मिलके बना है, दो शब्दों से मिलके बना है। एक तो है ट्राइगोन, Trignometry वर्ड जो है किससे मिलके बना हुआ है? एक तो है ट्राइगोन, ट्राइगोन प्लस एक वर्ड है मैट्री, ये दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, ट्राइगोन प्लस मैट्री। यहाँ पे ट्राइगोन मत-, का मतलब क्या हो गया? ट्राइगोन, ट्राइगोन से मतलब है कोई ऐसी शेप जो तीन आर्म से घिरी हुई हो, जिसको अपन ट्रायंगल भी बोलते हैं। तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज मैथ्स की जिस ब्रांच में पढ़ी जाती है उसको Trignometry बोलते हैं। The branch of mathematics in which we study about the properties of a triangle, है ना। तो उसे क्या बोलते हैं? Trignometry बोलते हैं। ट्राइगोन वर्ड का मतलब क्या हो गया यहाँ पे? अ, शेप ऑक्यूपाइड या फिर shape surrounded by three arms. और मेट्री का मतलब हो गया मेजरमेंट, मेट्री का मतलब हो गया मेजरमेंट, यानी कि हम कोई ऐसी शेप जो तीन आर्म से घिरी हुई होगी उसके बारे में स्टडी करेंगे। हम यहाँ पे जो ट्रायंगल होगा हमारा वो स्पेशल ट्रायंगल हम यहाँ पे काम में लेने वाले हैं जिसमें एक एंगल 90 डिग्री होता है। इस एंगल को बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल, इसको बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। तो हम राइट एंगल जो ट्रायंगल है उसकी स्टडी यहाँ पे स्पेशली करने वाले हैं। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? राइट एंगल ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री होता है, तो इसकी स्टडी हम यहाँ पे करेंगे। अब देखो राइट एंगल ट्रायंगल में या फिर ये जो एंगल वर्ड बार-बार आ रहा है, तो सबसे पहले बात ही इसी की कर लेते हैं कि ये एंगल क्या होता है। What is angle?
कोई भी जो एंगल होता है वो क्या होता है। जैसे एंगल के बारे में आपने सुना होगा 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, 120 डिग्री, तो ये सब क्या है, एंगल्स की वैल्यू है। तो यहाँ पे एक्चुअल में जो साइंस है या फिर जो मैथ्स है उसमें एंगल को कैसे डिफाइन किया जाता है, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है। तो एंगल को एक्चुअल में डिफाइन करने का जो आइडिया होता है या फिर तरीका होता है उसको ध्यान से समझना। जैसे मान लो एक कोई हम आर्क खींचे और ये कोई यहाँ पे एक किसी एंगल को लेते हुए अपन आर्क ड्रॉ करते हैं। जैसे यहाँ से ये लेके यहाँ तक हमने एक आर्क ड्रॉ किया, ये एक कोई सर्कल का छोटा सा पार्ट होता है, उस सर्कल्स के छोटे से पार्ट को हम क्या नाम देते हैं, आर्क नाम देते हैं। ये अगर आर्क मान लो यहाँ से सेंटर के साथ थीटा एंगल बना रहा है और ये इस आर्क की रेडियस है, मान लो आर्क की रेडियस क्या ली हमने, आर ले ली। तो मैथ्स में जो एंगल होता है, एंगल थीटा, ये डिफाइन किया जाता है आर्क अपॉन रेडियस से। इस फॉर्मूले से हम एंगल डिफाइन करते हैं। Angle theta is equal to हो जाता है आर्क अपॉन रेडियस। ये बहुत ही सिंपल सा बेसिक फॉर्मूला होता है, लेकिन फिजिक्स में बहुत जगह डेरिवेशंस में, न्यूमेरिकल्स में ये काफ़ी काम आता है। तो आप इस चीज़ का ध्यान में रखें कि एंगल थीटा बराबर क्या होता है, आर्क अपॉन रेडियस। आर्क से देखो क्या मतलब है, ये जो आर्क की लेंथ होती है यहाँ से लेके यहाँ तक, मान लो ये आर्क लेंथ कितनी है, एल है और रेडियस आर है, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एल अपॉन आर हो जाएगा। तो ये एंगल का डेफिनेशन होता है आर्क अपॉन रेडियस, ये आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ कि भाई एंगल की यूनिट क्या होती है, unit of angle, unit of angle. तो एंगल की अगर यूनिट की बात करें तो देखो लेंथ को किसमें मेजर किया जाता है, मीटर में, रेडियस को भी मीटर में मेजर किया जाता है। तो मीटर अपॉन मीटर जो है ये तो कैंसिल आउट हो गया, यानी कि ये तो क्या होना चाहिए, कोई यूनिट नहीं होनी चाहिए, यूनिट लेस होना चाहिए, है ना। वैसे तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती क्योंकि लेंथ अपॉन रेडियस, लेंथ जो है आर्क लेंथ वो भी मीटर में मेजर करते हैं, नीचे रेडियस है वो भी मेजर, मीटर, मीटर में मेजर करते हैं। तो यहाँ पे जो लेंथ अपॉन लेंथ, अगर ऐसा कोई फिजिकल क्वांटिटी अपन डिफाइन कर रहे हैं कि ऊपर और नीचे सेम है, तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे और उस वजह से जो यूनिट आएगी वो कोई आएगी भी नहीं। तो ऐसे में थीटा क्या हो जाएगा, यूनिट लेस हो जाएगा। लेकिन आपने देखा है थीटा यूनिट लेस नहीं होता है। थीटा को या फिर एंगल को मेजर करने के लिए हम डिग्री का यूज़ करते हैं या फिर रेडियन का यूज़ करते हैं। तो वैसे तो फंडामेंटल लेवल पे जो एंगल होता है वो यूनिट लेस होता है, बट हम इसके लिए एक नई यूनिट डिज़ाइन करते हैं स्पेसिफिकली एंगल को डिफाइन करने के लिए। तो इस तरह की यूनिट्स को क्या कहते हैं, सप्लीमेंट्री यूनिट्स बोलते हैं, जो एक स्पेशल चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, एक स्पेशल प्रेजेंस को ध्यान में रखते हुए किसी फिजिकल क्वांटिटी के लिए डिफाइन की जाती है। तो थीटा यहाँ पे जो एंगल है इसके लिए अपन क्या डिफाइन करते हैं, सप्लीमेंट्री यूनिट डिफाइन करते हैं। सप्लीमेंट्री यूनिट, सप्लीमेंट्री यूनिट जो है एंगल को मेजर करने के लिए वो अपन डिफाइन करते हैं। और ये कितनी होती है, एक तो होती है डिग्री, एक तो हो जाएगी डिग्री एंगल को मेजर करने के लिए, और एक होती है रेडियन। तो हम दो यूनिट्स डिफाइन करते हैं, डिग्री एंड रेडियन। तो थीटा किसमें मेजर किया जाता है, एक तो डिग्री में मेजर कर सकते हैं और एक किसमें मेजर कर सकते हैं, रेडियन में मेजर कर सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान में रहें, ठीक है। सप्लीमेंट्री यूनिट है, वैसे तो फंडामेंटल लेवल पे जो एंगल होता है वो यूनिट लेस होता है। तो यहाँ पे एक स्पेशल पॉइंट भी ध्यान में रखें कि at fundamental level angle is unitless. At fundamental level, at fundamental mental level angle is, angle is unitless, यानी कि इसकी कोई यूनिट नहीं होती है। लेकिन फिर भी क्योंकि एंगल बहुत ज़्यादा ज़्यादा यूज़ होता है, पूरी Trignometry है और ज्योमेट्री है, इसमें बहुत ज़्यादा बड़ा रोल है एंगल का, तो इस वजह से एंगल को बिना यूनिट के ऐसे ही छोड़ देना तो बड़ा नुकसानदायक काम है। तो एंगल की यूनिट डिफाइन की जाती है, तो इस तरह की जो यूनिट होती है जो स्पेसिफिक स्पेसिफिकली डिफाइन करते हैं, इनको बोलते हैं सप्लीमेंट्री यूनिट। और एंगल की सप्लीमेंट्री यूनिट्स क्या-क्या है, डिग्री एंड रेडियन। आई बात समझ में? यहाँ पे किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो, आप अपना ऑडियो ऑन कर सकते हो, मैं आपका ऑडियो सुन रहा हूँ, मेरे को आपकी आवाज़ मिल जाएगी, या फिर आप मैसेज भी लिख सकते हो, मैं आपका मैसेज भी चैट बॉक्स में देख सकता हूँ। बहुत सिंपल सी बातें हैं, बहुत बेसिक बातें हैं, लेकिन ये बेसिक बातें आपको फिजिक्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, न्यूमेरिकल्स में, डेरिवेशंस में, इसलिए इनका नॉलेज होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। अगर कोई कारण रहा हो कि दसवीं तक हम इन चीज़ों को सीरियसली कभी हमने नहीं पढ़ा हो, सीरियसली इनको नहीं समझा हो, फिर भी आज अपन इनको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, ताकि जो आने वाला जो सिलेबस होता है, इतना बड़ा सिलेबस 11th और 12th का, उसमें आपको कभी भी कोई भी दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे एंगल की दो यूनिट्स होती है, दो अलग-अलग यूनिट्स में अपन एंगल को डिफाइन करते हैं। एक तो होती है डिग्री और एक होती है रेडियन। अब डिग्री और रेडियन में क्या रिलेशन होता है, देखते हैं आप में से कोई मुझे बता पाएगा कि what is the relation between degree and radian. तो ये बताइए, आपके सामने मैं एक सवाल रख रहा हूं, relation between degree and radian, relation between Degree and radian. तो डिग्री एंड रेडियन में क्या रिलेशन होता है, कोई बता सकता है? डिग्री एंड रेडियन में क्या रिलेशन होता है? What is relation between degree and radian? बताओ। या तो ऑडियो ऑन करके अपने आप को अनम्यूट करके बता सकते हो, या फिर आप मैसेज भी लिख सकते हो। हम्म, बताओ, किसी को पता है डिग्री और रेडियन में क्या रिलेशन होता है? हम्म, यस, ओके, कोई नहीं। अगर नहीं पता तो ध्यान से सुनना कि डिग्री और रेडियन में जो रिलेशन होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट। हाँ, Ijaz Raj, degree,
sir degree measure degree है ना एंगल मेजर करने के काम आती है।
हाँ, डिग्री एंगल मेजर करने के काम आती है, और एंगल को अपन रेडियन में भी तो शो करते हैं, रेडियन नहीं पढ़ा?
हाँ। हाँ हाँ हाँ, लेकिन सर जो रेडियन है ना वो थीटा जिस थीटा शो करता है ना उससे उसमें यूज़ नहीं आता क्या?
हाँ हाँ, नहीं, डिग्री और रेडियन दोनों को हम यूज़ करते हैं एंगल मेजर।
वो हाँ लेकिन रेडियन जब यूज़ आता है सर जब वो डिस्टेंस ट्रेवल करने के काम आता है ना जो एंगल।
हम्म, हाँ, तो कुछ कुछ थोड़ा बिल्कुल रेडियन को अपन जब रे-, अ, एंगल की मदद से कोई डिस्टेंस या लेंथ निकालनी हो तो उस समय यूज़ करते हैं, बिल्कुल करते हैं।
हाँ।
लेकिन ऐसा नहीं है, हम डिग्री को भी यूज़ कर सकते हैं, रेडियन को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डिग्री और रेडियन में एक रिलेशन हमें पता होना चाहिए। और भी देखते हैं मैसेजेस। डिग्री कंप्लीट 360 का रोटेशन होता है। चलो, आप में थोड़ा थोड़ा आपको देखो आइडिया है, लेकिन ये लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि डिग्री, रेडियन, पाई, ये सब बातें आपकी एकदम क्लियर हो जाएगी। बस मेरी बात को ध्यान से सुनना। देखो, डिग्री और रेडियन में रिलेशन होता है कि 180 डिग्री जो होता है, 180 डिग्री ये इक्वल टू होता है पाई रेडियन के। ये किसके इक्वल होता है? पाई रेडियन के इक्वल होता है। ये एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट होता है जो हमेशा आपको ध्यान में रखना है कि 180 डिग्री जो होता है, 180 डिग्री एंगल की वैल्यू ये किसके बराबर होती है? पाई रेडियन के बराबर होती है। यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो पाई की वैल्यू होती है, आप लोग यूज़ कर, अ, किया होगा आपने 22/7 लगभग, एग्जैक्टली तो पाई की वैल्यू किसी को नहीं पता आज तक, है ना। एग्जैक्टली पाई इज अननोन, अभी तक हमें एग्जैक्टली पाई कितना है अभी आज तक नहीं पता चल पाया है। लेकिन अप्रोक्सीमेट वैल्यूज जो है वो 22/7 या फिर लगभग 3.14 इस तरह से ये चलती रहती है। ये वैल्यूज अपन जनरली काम में लेते हैं पाई के लिए। तो 180 डिग्री एक्चुअल में क्या हो गया, 180 डिग्री जो होता है वो 3.14 कुछ ऐसी वैल्यूज़ रेडियन के इक्वल हो जाएगी। अपन 3.14 ना लिख के केवल यही जो रिलेशन है हमारा 180 degree is equal to pi radian, हम इस रिलेशन को बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं। <clears throat> तो 180 डिग्री इज इक्वल टू कितना हो गया, पाई रेडियन हो गया। ये चीज़ ध्यान में रखें। अब कुछ क्वेश्चंस देता हूँ, कुछ प्रैक्टिस करते हैं, और इन प्रैक्टिस को करने के बाद में आपको हमेशा कभी भी आप नहीं भूलोगे, आप रेडियन और डिग्री में जो रिलेशन है वो आपको हमेशा ध्यान में रहेगा। तो कुछ क्वेश्चंस करते हैं, जैसे कुछ क्वेश्चन है, convert, convert degree values in radian, convert degree values in radian, convert degree values in radian. देखो डिग्री वैल्यूज को रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, जैसे मैंने बताया कि 180 डिग्री जो होता है वो हो गया पाई रेडियन, ठीक है। तो 1 डिग्री कितना हो गया, 1 डिग्री इक्वल टू हो गया पाई अपॉन में 180 रेडियन। तो एक डिग्री किसके इक्वल हो गया, पाई अपॉन 180 रेडियन के इक्वल हो गया। अगर आपको कोई वैल्यू डिग्री में दे रखी होगी तो आपको क्या करना है, आपको केवल पाई अपॉन 180 का उस डिग्री वाली वैल्यू में मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका सीधा वो डिग्री वाला एंगल रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक स्पेशल पॉइंट ध्यान में रखना है, to convert, to convert degree value, degree value into radian, pi upon 180, pi upon 180 is multiplied, multiplied with degree value, ठीक है। तो डिग्री की जो वैल्यू है हमारे पास कोई भी, उसके साथ हम क्या करेंगे, पाई अपॉन 180 का मल्टीप्लाई कर देंगे। फटाफट एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल से आपको एकदम सटीक तौर पे समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे 90 डिग्री है और 90 डिग्री को आपको कोई बोल दे कि भाई इसको रेडियन में कन्वर्ट करो, तो देखो पहला मैं आपको सॉल्यूशन बता देता हूं कि कैसे करना है, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको करना है। 90 डिग्री को डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है। देखो तो 90 डिग्री को कन्वर्ट करने के लिए, डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना है, हमें पाई अपॉन 180 का मल्टीप्लाई कर देना है। तो 90 डिग्री जो है वैल्यू, इसमें किसका मल्टीप्लाई कर दिया, पाई अपॉन 180 का मल्टीप्लाई कर दिया। अब 90 और 180 डिवाइड करेंगे तो 2 आ जाएगा, यानी कि 90 डिग्री किसके इक्वल आ गया, पाई बाई 2 के इक्वल आ गया। तो ये आंसर हो गया।
ठीक है, 90 डिग्री क्या हो गया, पाई बाई टू हो गया। ठीक है, और सीधा सा सिंपल सा समझ भी सकते हो कि भाई 180 डिग्री में पाई रेडियन है तो 90 डिग्री जो कि 180 डिग्री का आधा होता है तो वो कितना रेडियन हो जाएगा, पाई बाई टू रेडियन हो जाएगा। 180 डिग्री पाई रेडियन है तो 180 का आधा यानी कि 90 कितना हो जाएगा, पाई बाई टू रेडियन हो जाएगा। आई बात समझ में? और समझिए, मैं और एग्जाम्पल लेता हूं, अब आप मुझे ये सॉल्व करके बताना। एग्जाम्पल के तौर पे 60 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करके बताओ। जल्दी से फटाफट आप आंसर दीजिए और देखते हैं आप में से कौन इसको सही कर पाता है। 60 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है। बेसिक फंडा ये एकदम ध्यान में रखें कि अगर आपको कोई वैल्यू डिग्री में दे रखी है और रेडियन में कन्वर्ट करनी है तो what you have to do, you have to multiply degree value with pi upon 180. That's the fundamental logic और that's the fundamental, uh, trick. Yes, Lakshya ने सही आंसर दिया सबसे पहले पाई अपॉन थ्री। आदित्य ने भी सही आंसर दिया pi upon three. Bhumik three, yes yes, काफी बच्चों ने सही आंसर दिया। थ्री, ओनली थ्री क्यों यूज कर रहे हो? पाई अपॉन थ्री कुछ लिखो। हम्म, बिल्कुल पाई अपॉन थ्री है।
सर पाई अपॉन थ्री है सर।
तो देखो क्या करना है, बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन हुआ। पाई अपॉन थ्री, विनी चेष्टा, भूमिक, बहुत सही बिल्कुल। तो देखो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना, हमें 60 डिग्री जो है उसमें पाई अपॉन 180 का मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये वैल्यू आ जाएगी पाई अपॉन थ्री आ जाएगी, ये आंसर है। तो 60 डिग्री क्या हो गया, एक तरह से पाई अपॉन थ्री आ गया। बिल्कुल ग्रवित, बहुत बढ़िया, शाबाश। और देखो, और एग्जाम्पल देखो, अगर मान लो 30 डिग्री को कन्वर्ट करना हो तो फटाफट आंसर दीजिए, 30 डिग्री कितने रेडियन हो गया, 30 डिग्री, यस 30 डिग्री को कन्वर्ट कीजिए डिग्री में, और सॉरी रेडियन में, तो 30 डिग्री कितने रेडियन के इक्वल है? आंसर आने शुरू हो गए हैं। सबसे पहले इजियराज पाई अपॉन सिक्स, लक्ष्य ने सबसे पहले आंसर दिया, फिर इजियराज, विनी, आदित्य, बहुत बढ़िया, शाबाश, सभी ने सही आंसर दिया। थर्टी इंटू थर्टी को अपन मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉल्यूशन देखिए थर्टी को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, पाई अपॉन वन एटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, कुछ नहीं करना, ये हो गया पाई अपॉन सिक्स रेडियन। ये थर्टी डिग्री जो है होता है पाई अपॉन सिक्स रेडियन। और फटाफट एग्जाम्पल देखो और ले लेते हैं, फटाफट ले लेता हूँ। फोर्टी फाइव डिग्री को कन्वर्ट करके बताओ, और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पे वन ट्वेंटी डिग्री को कन्वर्ट करके बताओ, और एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल के तौर पे थ्री सिक्सटी डिग्री को भी कन्वर्ट करके बताओ। तो ये एग्जाम्पल्स फटाफट कीजिए। सबसे पहले फोर्टी फाइव डिग्री कितना हुआ बताइए, फोर्टी फाइव डिग्री कितने रेडियन के इक्वल हुआ, इसको भी कन्वर्ट करिए।
हम्म 45 डिग्री कितने रेडियन के इक्वल है? How much radian in 45 degree? Yes, रुझान आने शुरू हो गए हैं। सबसे पहले आदित्य ने आंसर दिया, इजेराज ने दिया फोर अपॉन पाई नहीं, pi upon four, Aditya pi upon four, बिल्कुल सही, एकदम सही। और Cheshta pi by four, sure, बहुत बढ़िया और बहुत अच्छे, शाबाश। तो 45 डिग्री कितना हो जाएगा? 45 इंटू पाई अपॉन 180, तो 45 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे तो ये चार बार जाएगा, तो ये आ जाएगा पाई अपॉन में फोर। और इसी तरह से 180, 120 डिग्री को करके बताइए, 120 डिग्री कितने रेडियन के इक्वल है? 120 डिग्री, हम्म, 120 डिग्री का भी फटाफट आंसर दे दीजिए। वन एटी डिग्री, वन ट्वेंटी का हो गया पाई अपॉन फोर के बाद में Aditya two pi upon three किसका है ये answer? Second answer pi upon one point two, okay yes. One twenty degree कितना हो जाएगा? Pi upon two pi upon three हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो ये हो जाएगा हम्म इजराज वन पॉइंट फाइव बिल्कुल सही, चेस्टा टू पाई अपॉन थ्री बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो आपको ये अंश निकालना आ गया। अब आई होप किसी को कोई डाउट नहीं रहा होगा इसमें, क्योंकि ये काफ़ी जगह हम यूज़ करने वाले हैं। तो 120 को रेडियन में कन्वर्ट करना है तो पाई अपॉन वन एटी का मल्टीप्लाई किया तो ये देखो आ जाएगा टू पाई अपॉन में थ्री, सिक्स के पाड़े से डिवाइड करेंगे तो टू पाई अपॉन थ्री आ जाएगा। This is our solution, this is our answer, two pi upon three. और ऐसे ही थ्री सिक्सटी कितना हो जाएगा? थ्री सिक्सटी कितना हो जाएगा? हम्म, थ्री सिक्सटी हो जाएगा टू पाई, बिल्कुल सही। तो वही सेम प्रिंसिपल है, three sixty into pi upon one eighty कर दिया तो ये दो बार कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा? टू पाई आंसर आ जाएगा।
Pi upon three.
तो टू पाई रेडियन हो जाएगा थ्री सिक्सटी में। तो यहाँ आपने एकदम अच्छे से सीख लिया। अब मेरे ख्याल से कभी भी आप नहीं भूलेंगे कि डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना हो तो क्या किया जाए, आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि ये पाई होता क्या है। अभी हमने पाई यूज किया ना, ये पाई है क्या? व्हाट इज दिस पाई? ये कहाँ से आया, इसकी कहानी क्या है? व्हाट इज दिस पाई? ये पाई आखिर क्या बला है, ये आपको पता होना चाहिए। तो आपके सामने एक प्रश्न रख रहा हूँ कि ये पाई है क्या। देखते हैं आप में से कितने लोग एग्जैक्टली जानते हैं कि ये पाई क्या है। बताइए, अपना ऑडियो ऑन करके मेरे को एक्सप्लेन करिए, मेरे को समझाइए कि पाई क्या है, आप क्या समझते हो पाई से, ये पाई आखिर कहाँ से आया होगा, क्या सीधा आसमान से टपक गया या फिर इसके पीछे की भी कोई कहानी है।
टू पाई कोई यूनिट नहीं है क्या इसकी? टू पाई की है ना रेडियन, अभी डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट किया ना, तो ये रेडियन यूनिट है इनकी आदित्य, ठीक है। ये जो है वैल्यूज ये रेडियन हो गई इसकी वैल्यू, यूनिट रेडियन है, ठीक है। अब आप मेरे को बताओ ये पाई क्या है, what is this pi? Denote कैसे करते हैं? डिनोट करते हैं आर ए डी से। रेडियन को डिनोट आर ए डी से ही करते हैं शॉर्ट में, ठीक है। डिग्री को डिनोट करने के लिए देखो ऊपर डिग्री लिख दिया, छोटा सा गोला बना दिया, और रेडियन को R A D, R A D से डिनोट किया जाता है। अब सवाल यह है कि पाई क्या है आखिर, इस पे बात करते हैं। कितने लोगों को पता है, कौन इसका जवाब दे सकता है पाई क्या है? हम्म, बताइए, what is this pi? Anyone, anyone who can explain और who can have a clear, clear understanding of pi कि पाई है क्या, कहाँ से आया, क्यों यूज होता है? एनीवन? No idea? Yes, Bhumik ने सही आंसर दिया, the radius of circumference. The radius of circumference, नहीं, विनी ने आंसर दिया the ratio of circumference of any circle to the diameter of that circle. बहुत बढ़िया, एकदम सही आंसर दिया है, शाबाश। ये देखो बेसिक, हाँ रेशियो होता है बिल्कुल।
सर वो रेशियो होता है बल्कि।
तो देखो, देखो इसको समझिए, बाकी जिनको नहीं पता कि पाई कहाँ से आया है। मैं बहुत सारे सर्कल लेता हूँ, मान लो एक छोटा सर्कल लिया, फिर एक बड़ा सर्कल लिया, है ना, फिर और एक बड़ा सर्कल लिया। मान लो मैं ऐसे कोई सर्कल्स ले रहा हूँ और इनके कुछ डायमीटर्स होंगे, जैसे इसका डायमीटर कुछ होगा, इसका कुछ डायमीटर होगा और इसका भी कुछ डायमीटर होगा, ठीक है। मान लो मैं डायमीटर क्या बोलता हूँ, इसका डायमीटर है डी वन, इसका डायमीटर है कोई डी टू और इसका डायमीटर है कोई डी थ्री। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर मैं इसका पैरीमीटर पी वन लूँ, पैरीमीटर या फिर सरकमफेरेंस जो है पी वन लूँ, इसका सरकमफेरेंस पी टू लूँ और इसका सरकमफेरेंस पी थ्री लें, तो जैसे जैसे डायामीटर को इंक्रीज किया जाता है, जैसे जैसे डायामीटर इंक्रीज हो रहा है, वैसे वैसे जो सरकमफेरेंस का जो पैरीमीटर है, सरकमफेरेंस की जो लेंथ है, वो भी यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। सरकमफेरेंस की लेंथ का मतलब क्या हो गया, यहाँ से यहाँ तक पूरा फुल लेंथ, यहाँ से यहाँ तक का पूरा फुल लेंथ, यहाँ से यहाँ तक का पूरा फुल लेंथ। तो कहने का मतलब क्या है कि जब डायामीटर इंक्रीज होता है तो सरकमफेरेंस भी बढ़ेगा, और डायामीटर जब डिक्रीज होगा तो सरकमफेरेंस भी डिक्रीज होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो दुनिया में कोई भी सर्कल जो है उसका पैरीमीटर किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, डायामीटर के प्रोपोर्शनल हो जाएगा।
डायामीटर के प्रोपोर्शनल। देखो साइंस में ये बेसिक एक फंडा होता है कि अगर मान लो एक फिजिकल क्वांटिटी बढ़ाने पे दूसरी फिजिकल क्वांटिटी भी बढ़ रही है, या फिर एक फिजिकल क्वांटिटी के घटाने पे दूसरी फिजिकल क्वांटिटी घट रही है, तो हम ऐसा बोलते हैं कि दोनों में एक दूसरे में प्रोपोर्शनलिटी का रिलेशन है। ठीक है, तो यहाँ पे पेरीमीटर क्या है, प्रोपोर्शनल टू है डायामीटर। और दुनिया में या फिर फिजिक्स में या साइंस में जब भी प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटता है, जब जब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटता है, तब तब एक कांस्टेंट अवतार लेता है। तो यहाँ पे भी एक कांस्टेंट आता है, इस कांस्टेंट को अपन नाम देते हैं पाई इंटू डी। इस कांस्टेंट का नाम क्या होगा, पाई डी होगा। ये पाई क्या हो गया यहाँ पे, एक ज्योमेट्रिकल कांस्टेंट है। पाई क्या है यहाँ पे, geometrical constant, geometrical constant, geometry constant या फिर ज्योमेट्री कांस्टेंट बोल देंगे। और किस ज्योमेट्री के लिए है, ये सर्कल के लिए है। सर्कल का एक ज्योमेट्री कांस्टेंट है पाई। और पाई आता कैसे है, पाई आता है सरकमफेरेंस में जब डायामीटर का डिवाइड कर दिया जाए तो उसका जो रेशियो होता है वो क्या होता है, पाई होता है। तो पाई बराबर क्या होता है, circumference, circumference divided by diameter, diameter. तो इस दुनिया में सरकमफेरेंस और डायामीटर का जो रेशियो होता है वो क्या होता है, पाई के इक्वल होता है। आप कहीं पे भी चले जाओ, आपके आसपास बहुत सारे सर्कल होंगे, आपने घड़ी पहन रखी है उसका सर्कल होगा, ये जैसे मेरा माइक है, माइक पे यहाँ पे सर्कल दिखाई दे रहा है। तो दुनिया में कहीं पे भी सर्कल दे, ले, सर्कल देखने चले जाओ, हर सर्कल के लिए उसकी सरकमफेरेंस और डायामीटर का रेशो क्या होता है, फिक्स होता है। और ये रेशो किसके बराबर होता है, पाई के इक्वल होता है। तरह तरह के एक्सपेरिमेंट किए गए और इस सरकमफेरेंस की लेंथ मेजर करके डायामीटर का डिवाइड करके पाई की वैल्यू को निकालने के बहुत सारे प्रयास किए गए और काफ़ी हद तक सफलता भी मिली। बहुत लोगों ने पाई की वैल्यूज़ को निकाला और ये 3.14 या फिर 22/7 इसके आसपास हमें मिली। अब देखो सरकमफेरेंस अपॉन डायामीटर, एक और चीज़ ध्यान में रखें, जो डायामीटर होता है वो रेडियस का डबल होता है। तो पाई बराबर क्या हो जाएगा, सरकमफेरेंस अपॉन डायामीटर, यानी कि circumference upon twice of radius, या फिर सरकमफेरेंस का फॉर्मूला क्या आ जाता है, टू पाई आर आ जाता है, जो कि अपन बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो पी बराबर क्या होता है, सरकमफेरेंस इज इक्वल टू क्या होता है, टू पाई आर होता है। तो ये पाई के लिए एक हमें बात बहुत अच्छे से ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ये हो गया पाई। अब Trignometry में आगे लेते हैं next basic trigonometric functions. Trigonometric functions के बारे में बात करते हैं। Trigonometric functions, trigonometric फंक्शंस, इसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि Trignometry शुरुआत की है तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस भी हमें पढ़ना होगा। तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के लिए मैं ले लेता हूँ एक राइट एंगल ट्राइंगल। ये ले लिया एक राइट एंगल ट्राइंगल, ये है एक राइट एंगल ट्राइंगल। इस राइट एंगल ट्राइंगल का ये एंगल ले लिया मान लो कोई थीटा, और ये राइट एंगल ट्राइंगल में ये एंगल हो जाता है 90 डिग्री। थीटा के जो सामने होता है उसको बोलते हैं परपेंडिकुलर, जो इधर होता है उसको होता है बेस, और यहाँ पे जो होता है उसको बोलते हैं हाइपोटेन्यूज। अब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस कैसे हम डिफाइन करते हैं कि ये राइट एंगल ट्राइंगल जो है इसकी जो आर्म्स होती है, अलग-अलग आर्म्स, तीन आ-, तरह के आर्म्स होती है, एक तो परपेंडिकुलर होता है, एक बेस होता है, एक हाइपोटेन्यूज होता है। और इन आर्म्स का जब रेशो हम करते हैं तो उस रेशो से हमें जो फंक्शंस मिलते हैं उनको बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस। तो सबसे बेसिक फंक्शन में जैसे सबसे पहला फंक्शन अपन पढ़ते हैं साइन थीटा। तो साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर में जब हाइपोटेन्यूज का डिवाइड कर देते हैं तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये होता है sine theta. Cos theta, cos theta होता है बेस में जब हाइपोटेन्यूज का डिवाइड कर दें, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। फिर आता है टेन थीटा। तो टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर में जब बेस का हम डिवाइड कर दें तो उससे डिफाइन होता है tan theta perpendicular upon base. Sine का उल्टा होता है कॉसेक थीटा, तो cosec theta is equal to हो जाएगा hypotenuse upon perpendicular. Cos theta का उल्टा होता है सेक थीटा, तो sec theta is equal to हो जाएगा hypotenuse upon base. Tan theta, tan theta का उल्टा होता है कॉट थीटा, टेन थीटा का उल्टा होता है कॉट थीटा। तो कॉट थीटा की वैल्यू हो जाएगी बेस अपॉन में परपेंडिकुलर। तो ये हमें ध्यान में रखना है। साइन कॉसेक उल्टा होता है, कॉसेक का उल्टा होता है और टेन कॉट का उल्टा होता है। तो यहाँ से एक रिलेशन हमें ध्यान में रखना है कि जो साइन थीटा होता है वो क्या होता है, उल्टा होता है वन अपॉन कॉसेक के, और कॉस थीटा जो होता है वो होता है उल्टा होता है वन अपॉन सेक थीटा के, और जो टेन थीटा है ये अपोजिट होता है वन अपॉन कॉट थीटा के। तो ये कुछ रिलेशन हमें ध्यान में रखने हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के लिए। इसके अलावा भी देखो कुछ रिलेशंस होते हैं, बेसिक रिलेशंस जो हमें काम में लेने होते हैं। जो टेन थीटा होता है, टेन थीटा को अपन ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, tan theta is equal to होता है sine theta upon cos theta. ये भी एक बहुत बेसिक और इम्पोर्टेंट रिलेशन रहता है इन रिलेशंस के अलावा। ये ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशंस हैं जो बहुत काम के होते हैं, ये सारे हमें याद रहने चाहिए और इनका फिजिक्स में और मैथ्स में अलग-अलग जगह यूज़ होता रहता है। तो ये है trigonometric functions, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, cot theta, इन सब के बारे में अपन को बहुत अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। ठीक है, कुछ अदर इंपॉर्टेंट फॉर्मूले देखते हैं, some other important formulas, some other इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, कुछ अलग इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज लेते हैं। जैसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला एक रहता है कि साइन स्क्वायर थीटा अगर हम करते हैं, साइन स्क्वायर थीटा का अगर कॉस स्क्वायर थीटा के साथ ऐड करते हैं तो यहाँ पे आ जाता है one. Sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। अब ये आता कहाँ से है, मैं वापस देखो इसको, ये कहाँ से आता है sine square theta plus cos square theta, ये आता है एक बहुत ही बेसिक थ्योरम होती है पाइथागोरस थ्योरम। तो मैं पाइथागोरस थ्योरम को यहाँ पे अप्लाई करता हूँ। पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम देखो, पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, या फिर मैं परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर हो जाएगा। ये पाइथागोरस थ्योरम होती है। तो इस पाइथागोरस थ्योरम में मैं पूरे में एच का डिवाइड कर देता हूँ एच स्क्वायर का। तो एच स्क्वायर का डिवाइड करते ही देखो क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर अपॉन में एच स्क्वायर इज प्लस में बी स्क्वायर अपॉन में H square is equal to हो जाएगा, एच स्क्वायर में एच स्क्वायर का डिवाइड किया तो ये हो जाएगा वन। अब देखो इसके आगे अपन बढ़ेंगे तो पी अपॉन एच का होल स्क्वायर लिख सकते हो इसको मैं, इसको क्या लिख दिया, पी अपॉन एच का whole square, P upon H का whole square plus B upon H का होल स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो गया, यहाँ पे वन हो गया। अब परपेंडिकुलर अपॉन बेस तो क्या है, सॉरी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या है, साइन थीटा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ साइन थीटा का होल स्क्वायर, या फिर साइन थीटा का होल स्क्वायर को लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा, फिर बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज को लिख सकते हैं कॉस थीटा, तो cos square theta is equal to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एक्सप्रेशन रहता है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला रहता है Trignometry का, sine square theta plus cos square theta is equal to one, जो कि हमें ध्यान में रखना है। इसके अलावा भी देखो कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होते हैं, मैं सीधा लिख देता हूँ उनको। One plus tan square theta, one plus tan square theta is equal to होता है सेक स्क्वायर थीटा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है, one plus tan square theta is equal to sec square theta. और एक और फॉर्मूला होता है one plus cot square theta is equal to cosec square theta. इस फॉर्मूले से ही ये दोनों फॉर्मूले आए हैं। कैसे आएंगे, आप इस पूरे में जब कॉस स्क्वायर थीटा का डिवाइड कर दोगे तो ये आ जाएगा, इस पूरे में अगर साइन स्क्वायर थीटा का डिवाइड कर दोगे तो ये फॉर्मूला आ जाएगा। तो ये दोनों जो फॉर्मूले हैं, ये भी फॉर्मूले कैसे आए हैं, ये जो हमने अबव फॉर्मूला निकाला था उसी से ही ये दोनों फॉर्मूले भी आए हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये भी, ये भी और ये भी। इन फॉर्मूलों को आप बहुत अच्छे से याद रखें और इनका यूज़ हम फिजिक्स में अलग-अलग क्वेश्चंस में बार-बार इनको करेंगे। तो वहाँ पे अगर हमें ये समझ में आ रखे होंगे तो हमें कोई भी न्यूमेरिकल में या डेरिवेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। किसी को भी आज के इस लेक्चर में डाउट है तो पूछ सकते हैं, मैं वापस रिवाइज करा देता हूँ क्या-क्या पढ़ा। आज हमने बेसिक Trignometry को पढ़ना शुरू किया। Trignometry ट्रायंगल को मेजर करने का एक तरीका है। एंगल, एंगल इक्वल टू होता है आर्क अपॉन रेडियस, और एंगल की यूनिट क्या है, डिग्री एंड रेडियन, डिग्री और रेडियन में रिलेशन, 180 degree equal to pi radian, और <clears throat> कुछ क्वेश्चंस किए हमने। और फिर पाई क्या होता है उसके समझा, तो पाई क्या है, सरकमफेरेंस और डायामीटर का रेशो, और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस आज हमने शुरुआत की, इनको पढ़ा। इससे आगे Trignometry की बातें कुछ और जानेंगे, और आज के लिए इतना ही रखते हैं, और यहाँ से आगे अपन कल की क्लास में लेंगे। आज के लिए इतना ही, ठीक है। किसी को कोई डाउट हो तो व्हाट्सएप ग्रुप में भी पूछ लेना या फिर मुझे पर्सनली मैसेज कर देना। आज के लिए इतना ही।